C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा नौ के विद्यार्थियों हेतु भूगोल की ध्वनि पाठ्यपुस्तक समकालीन Bharat भाग एक, अध्याय एक, Bharat आकार और स्थिति। पृष्ठ संख्या एक। Bharat विश्व की प्राचीनतम संस्कृतियों में से एक है। पिछले पाँच दशकों में Bharat ने सामाजिक आर्थिक रूप से बहुमुखी उन्नति की है। कृषि, उद्योग, तकनीकी और सर्वांगीण आर्थिक विकास में अद्भुत प्रगति हुई है। Bharat का विश्व इतिहास में भी महत्वपूर्ण योगदान रहा है। स्थिति। Bharat एक विशाल देश है। ये उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। चित्र संख्या 1.1 इस चित्र में ग्लोब को दर्शाया गया है। इसमें मुख्य रूप से Bharat को दिखाया गया है। इसका मुख्य भाग 8 डिग्री 4 मिनट उत्तर से सैंतीस डिग्री 6 मिनट उत्तर अक्षांश तथा अड़सठ डिग्री 7 मिनट पूर्व से सत्तानवे डिग्री 25 मिनट पूर्व देशांतर तक है। कर्क रेखा 23 डिग्री 30 मिनट उत्तर में देश को लगभग दो बराबर भागों में बांटती है। मुख्य भूभाग के दक्षिण पूर्व में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में तथा दक्षिण पश्चिम में लक्षद्वीप द्वीप समूह अरब सागर में स्थित हैं। अपने एटलस की सहायता से इन द्वीप समूहों का विस्तार ज्ञात करो। क्या आप जानते हैं, भारतीय संघ राज्य का सबसे दक्षिणी बिंदु, जो इंदिरा बिंदु कहा जाता था, सन 2004 में सुनामी लहरों के कारण समुद्र में जलमग्न हो गया। पृष्ठ संख्या दो। आकार। Bharat के भूभाग का कुल क्षेत्रफल लगभग 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर है। Bharat का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का 2.4 प्रतिशत है। चित्र 1.2 से स्पष्ट है कि Bharat विश्व का सातवां बड़ा देश है। इस चित्र में पहले स्थान पर है रूस, दूसरे पर कनाडा, तीसरे पर संयुक्त राज्य अमेरिका, चौथे पर चीन, पाँचवें पर ब्राजील, छठे पर ऑस्ट्रेलिया और सातवें पर Bharat है। स्रोत United Nations Demographic Yearbook 2009-2010। Bharat की स्थल सीमा रेखा लगभग 15,200 किलोमीटर और समुद्री तट रेखा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह तथा लक्षद्वीप समूह के साथ 7,516.6 किलोमीटर है।
Bharat के उत्तर पश्चिम, उत्तर तथा उत्तर पूर्वी सीमा पर नवीनतम वलित पर्वत है। इसके दक्षिण का भूभाग उत्तर में चौड़ा है और 22 डिग्री उत्तरी अक्षांश से हिंद महासागर की ओर संकरा होता गया है। इसके पश्चिम में अरब सागर तथा पूर्व में बंगाल की खाड़ी स्थित है। चित्र 1.3 में अक्षांश और देशांतर रेखाओं का विस्तार बताया गया है। इस चित्र में अक्षांश और देशांतर रेखाओं का विस्तार लगभग 30 डिग्री दिखाया गया है, परंतु फिर भी पूर्व पश्चिम का विस्तार उत्तर दक्षिण के विस्तार की अपेक्षा कम प्रतीत होता है। गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के स्थानीय समय में दो घंटे का अंतर है। अतः बयासी डिग्री 30 मिनट पूर्व देशांतर रेखा को Bharat की मानक याम्योत्तर माना गया है, जो कि उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर से गुजरती है। अक्षांश का प्रभाव दक्षिण से उत्तर की ओर दिन और रात की अवधि पर पड़ता है। ज्ञात कीजिए। बयासी डिग्री 30 मिनट पूर्व देशांतर को Bharat की मानक याम्योत्तर क्यों माना गया है? कन्याकुमारी और कश्मीर में दिन रात की अवधि में अंतर क्यों है? Bharat तथा विश्व। भारतीय भूखंड एशिया महाद्वीप के पूर्व और पश्चिम के मध्य में स्थित है। भारतीय भूभाग एशिया महाद्वीप का दक्षिणी विस्तार है। हिंद महासागर जो कि पश्चिम में यूरोपीय देशों और पूर्वी एशियाई देशों को मिलाता है, Bharat को केंद्रीय स्थिति प्रदान करता है। दक्षिण का पठार हिंद महासागर में शीर्षवत फैला हुआ है और पश्चिम एशिया, अफ्रीका और यूरोप के देशों के साथ-साथ पूर्वी एशिया के देशों से भी पूर्वी तट के माध्यम से निकटतम संबंध बनाए हुए है। हिंद महासागर में किसी भी देश की तटीय सीमा Bharat जैसी नहीं है। Bharat की इसी महत्वपूर्ण स्थिति के कारण एक महासागर का नाम इसके नाम पर रखा गया है। क्या आप जानते हैं? सन अठारह सौ उनहत्तर में स्वेज नहर के खुलने से Bharat और यूरोप के बीच दूरी 7000 किलोमीटर कम हो गई है। पृष्ठ संख्या तीन, चित्र 1.3। चित्र 1.3 में Bharat का नक्शा दिखाया गया है। इसमें समानांतर रेखा अक्षांश को दिखाती है, जबकि लंब रेखा देशांतर को।
पृष्ठ संख्या चार, चित्र 1.4 Bharat अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मार्ग। इस चित्र में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मार्ग वायु मार्ग और समुद्री मार्ग के माध्यम से दिखाए गए हैं। वायु मार्ग लाइन के द्वारा दिखाए गए हैं और डॉटेड लाइन के द्वारा समुद्री मार्ग दिखाया गया है। Bharat का विश्व के देशों के साथ संपर्क युगों पुराना है, पर यह संबंध समुद्री जलमार्गों की अपेक्षा भूभागों से होकर था। उत्तरी पर्वतों के दर्रों से अनेक यात्री प्राचीन काल में Bharat आए, जबकि समुद्री मार्ग बहुत समय तक ज्ञात नहीं थे। इन मार्गों से प्राचीन समय से विचारों और वस्तुओं का आदान-प्रदान होता रहा है। Bharat का पश्चिम, मध्य और पूर्वी एशिया तथा दक्षिणी एशिया के पड़ोसी देशों के साथ एक अद्भुत संपर्क रहा है। इसी प्रकार उपनिषदों के विचार, रामायण तथा पंचतंत्र की कहानियाँ, भारतीय अंक एवं दशमलव प्रणाली आदि संसार के विभिन्न भागों तक पहुँच सके। मसाले, मलमल आदि कपड़े तथा व्यापार के अन्य सामान Bharat से विभिन्न देशों को ले जाए जाते थे। इसके विपरीत यूनानी स्थापत्य कला तथा पश्चिमी एशिया की वास्तुकला के प्रतीक मीनारों तथा गुंबदों का प्रभाव हमारे देश के विभिन्न भागों में देखा गया। पृष्ठ संख्या पाँच। Bharat के पड़ोसी देश। Bharat का दक्षिण एशिया में एक महत्वपूर्ण स्थान है। Bharat में उनतीस राज्य और सात केंद्र शासित क्षेत्र हैं। चित्र संख्या 1.5 में Bharat और पड़ोसी देशों का नक्शा दिया गया है, जिसमें कुछ अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ और Bharat की राज्य सीमाएँ दिखाई गई हैं। Bharat के इस नक्शे में कुछ अंतर्राष्ट्रीय सीमाएँ और Bharat की राज्य सीमाएँ दिखाई गई हैं तथा Bharat के पड़ोसी देश दिखाए गए हैं, जैसे अफगानिस्तान, पाकिस्तान, चीन, तिब्बत, नेपाल, भूटान, म्यांमार, बांग्लादेश तथा श्रीलंका। ज्ञात कीजिए। पश्चिमी और पूर्वी तटों पर केंद्र शासित क्षेत्रों की संख्या ज्ञात कीजिए। क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा एवं सबसे छोटा राज्य कौन सा है? कौन से राज्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा तथा समुद्र तट को स्पर्श नहीं करते हैं? एक, पाकिस्तान, दो, चीन, तीन, म्यांमार और चार, बांग्लादेश की सीमाओं को छूने वाले राज्यों को चार वर्गों में विभाजित कीजिए। उदाहरणार्थ, उन राज्यों को एक वर्ग में रखिए जिनकी सीमाएँ पाकिस्तान से मिलती हैं। इसी तरह अन्य शेष वर्ग बनाइए।
Bharat की भूमि की सीमाएँ उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के साथ, उत्तर में चीन, तिब्बत, नेपाल और भूटान के साथ तथा पूर्व में म्यांमार व बांग्लादेश के साथ हैं। दक्षिण में समुद्र पार हमारे पड़ोसी दो द्वीप समूह राष्ट्र श्रीलंका और मालदीव हैं। Bharat और श्रीलंका के बीच में छोटा समुद्री रास्ता पाक जलसंधि तथा मन्नार की खाड़ी है। मालदीव लक्षद्वीप समूह के दक्षिण में स्थित है। अपने पड़ोसी देशों के साथ Bharat के भौगोलिक तथा ऐतिहासिक संबंध बहुत अच्छे रहे हैं। अपनी एटलस में एशिया के मानचित्र को देखो कि Bharat कैसे अलग दिखाई देता है। क्या आप जानते हैं, सन 1947 से पूर्व Bharat में दो प्रकार के राज्य थे, प्रांत और रियासत। वायसराय द्वारा नियुक्त अंग्रेज़ अधिकारी प्रांतों पर शासन करते थे और रियासतों का शासन स्थानीय शासकों द्वारा पैतृकता के आधार पर अंग्रेज़ी शासकों की प्रभुसत्ता मानकर स्वायत्तता से किया जाता था। पृष्ठ संख्या छह। अभ्यास। एक। यहाँ दिए गए चार उत्तरों में से उपयुक्त उत्तर चुनिए। एक, कर्क रेखा किस राज्य से नहीं गुजरती है? क, राजस्थान, ख, उड़ीसा, ग, छत्तीसगढ़ तथा घ, त्रिपुरा। दो, Bharat का सबसे पूर्वी देशांतर कौन सा है? क, सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्व, ख, सतहत्तर डिग्री छह मिनट पूर्व, ग, अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व, घ, बयासी डिग्री बत्तीस मिनट पूर्व। तीन, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम की सीमाएँ किस देश को छूती हैं? क, चीन, ख, भूटान, ग, नेपाल, घ, म्यांमार। चार, ग्रीष्मावकाश में आप यदि कवरत्ती जाना चाहते हैं तो किस केंद्र शासित क्षेत्र में जाएँगे? क, पुडुचेरी, ख, लक्षद्वीप, ग, अंडमान और निकोबार, घ, दीव और दमन। पाँच। मेरे मित्र एक ऐसे देश के निवासी हैं जिस देश की सीमा Bharat के साथ नहीं लगती है। आप बताइए, वो कौन सा देश है? क, भूटान, ख, तजाकिस्तान, ग, बांग्लादेश, घ, नेपाल। दो। यहाँ दिए गए प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। एक, अरब सागर तथा बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप समूह के नाम बताइए। दक्षिण में कौन-कौन से द्वीपीय देश हमारे पड़ोसी हैं? दो, उन देशों के नाम बताइए जो क्षेत्रफल में Bharat से बड़े हैं।
तीन, हमारे उत्तर पश्चिमी, उत्तरी तथा उत्तर पूर्वी पड़ोसी देशों के नाम बताइए। चार, Bharat में किन-किन राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है, उनके नाम बताइए। तीन, सूर्योदय अरुणाचल प्रदेश के पूर्वी भाग में गुजरात के पश्चिमी भाग की अपेक्षा दो घंटे पहले क्यों होता है, जबकि दोनों राज्यों में घड़ी एक ही समय दर्शाती है? स्पष्ट कीजिए। चार, हिंद महासागर में Bharat की केंद्रीय स्थिति से इसे किस प्रकार लाभ प्राप्त हुआ है? मानचित्र कौशल। एक, मानचित्र की सहायता से इन्हें पहचानिए। एक, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप समूह। दो, भारतीय उपमहाद्वीप किन देशों से मिलकर बनता है? तीन, कर्क रेखा कौन-कौन से राज्यों से गुजरती है? चार, भारतीय मुख्य भूभाग का दक्षिणी शीर्ष बिंदु। पाँच, Bharat का सबसे उत्तरी अक्षांश। छह, अंशों में Bharat के मुख्य भूभाग का दक्षिणी अक्षांश। सात, Bharat का सबसे पूर्वी और पश्चिमी देशांतर। आठ, सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य। नौ, Bharat और श्रीलंका को अलग करने वाली जलसंधि। दस, Bharat के केंद्र शासित क्षेत्र। परियोजना कार्य। एक, अपने राज्य का विस्तार अक्षांश और देशांतर में ज्ञात कीजिए। दो, रेशम मार्ग के बारे में सूचना एकत्र कीजिए। ये भी ज्ञात कीजिए कि किन नई विकास योजनाओं द्वारा उच्च पर्वतीय क्षेत्रों में आवागमन के मार्ग विकसित किए गए हैं। अध्याय एक समाप्त। Bharat आकार और स्थिति अभी आप सुन रहे थे इस पुस्तक का पहला अध्याय।
प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.